Hello everyone, welcome to Ardhnarishwar-ek aatmik yatra. Friends, काफ़ी कड़ी मशक्क़त करने के बाद या वक्त बीतने के साथ ट्विन फ्लेम्स इस जर्नी में बैलेंस हो ही जाते हैं, पर बैलेंस की स्टेट भी स्थायी नहीं रहती है। कई लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो कुछ साल बैलेंस रहे पर फिर आउट ऑफ बैलेंस हो जाते हैं, और रीज़न कुछ भी हो सकता है इसके पीछे, या आप तक जो भी इंफॉर्मेशन पहुँच रही होती है तो उसमें काफ़ी मिथ्स भी होते हैं। कोई फैक्चुअल इंफॉर्मेशन कहीं भी नहीं है ट्विन फ्लेम जर्नी की, बट सिखाने वाले अपनी मर्ज़ी से कोई भी थ्योरी कंसेप्ट ऐड कर देते हैं। तो वही जो फॉल्स थ्योरीज होती हैं उस वजह से आप आउट ऑफ बैलेंस हो सकते हो। अब यूनियन को लेके जैसे कहा जाता है कि अगर सिस्टमेटिक इनर वर्क किया है तो यूनियन तो होके ही रहेगा, और ये बात बार बार सुन के जो अवेकन ट्विन होगा वो स्टक रह जाता है और सिंगल माइंडेड होके अपनी तरफ से यूनियन अचीव करने की कोशिश करते रहता है और आउट ऑफ बैलेंस होके अपनी इमोशनल मेंटल हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर बैठता है या कर बैठती है। तो अब मैं जो साइन बताऊंगी, अगर उससे आप रेजोनेट करते हैं तो आप आउट ऑफ बैलेंस हो रहे हैं। सबसे पहला रेड फ्लैग, जब नंबर सिंक्रोनिसिटी होती है, खासकर कि इलेवन इलेवन की, तो सब उसे यूनियन से जोड़ देते हैं, या कोई भी रिपीटेड नंबर दिखने लगे तो सोचेंगे कि यूनिवर्स का मैसेज है। तो हर बार ऐसे नंबर्स देखने का मतलब ये नहीं होता कि आप यू आपका यूनियन होने वाला है या होके ही रहेगा। कभी-कभी ये नंबर्स आपको जर्नी में एनकरेज करने के लिए भी दिखाए जाते हैं ताकि आप अपने एसेंशन को कंटिन्यू रखें, ताकि आप इस जर्नी में गिव अप ना कर दें। जैसे कई बार अच्छे ड्रीम्स आते हैं कपल स्वान्स के, बटरफ्लाइज के, पिजन के, स्नेक्स के, तो ऐसा भ्रम फैला दिया गया है कि एनिमल्स पेयर में हैं ड्रीम्स में, या फिज़िकली आपको सामने दिख रहे हैं पेयर में बार बार, तो आपका यूनियन होने वाला है। अब जिनकी वीडियोस में triple three, triple five, eleven eleven views दिख जाते हैं तो वो उसे पोस्ट कर देते हैं। तो ये भ्रम फैलाना हुआ कि देखो यूनिवर्स मेरी गाइडेंस को सपोर्ट कर रहा है, तो वीडियोस पे ये नंबर्स आ रहे हैं। तो ये हुआ लोगों को मूर्ख बनाना।
मतलब नंबर्स मुझे भी दिखते हैं, काफ़ी बार रिपीटेड नंबर्स दिखते हैं, बट मैं उन्हें यूनियन नंबर्स का टैग नहीं लगाती, ना मैं पोस्ट करती हूँ कि मेरे इस वीडियो पे ये नंबर शो हो रहे हैं। और फ्रेंड्स, यूनिवर्स अगर आपको मैसेज देना भी चाहती है तो यूनिवर्स का यूनिक वे होता है। जैसे मॉर्निंग में आप उठे तो टाइम ट्रिपल फोर था, या आपने कुछ ख़रीदारी की, परचेसिंग की, तो जो बिल बना वो ट्रिपल फोर का बना, कोइंसिडेंस था मीन्स वो। या आप ऑनलाइन कुछ सर्च कर रहे हैं तो ट्रिपल फोर दिख जाएगा। तो सिंक्रोनिसिटी ऐसे रिपीट होती है और नंबर्स रिपीट होते हैं तो आपकी इंट्यूशन हाई हो जाती है। तब आप मानिए कि कोई मैसेज है, इससे जुड़ा है। आप पहली बार में उस नंबर को इग्नोर करेंगे, हो सकता है सेकंड टाइम में भी इग्नोर कर रहे हैं, बट थर्ड टाइम में आपकी, आप जितनी बार इग्नोर करते हो उतनी उतनी बार आपकी इंट्यूशन हाई होती है। और जब आपकी इंट्यूशन जुड़ जाती है उस मैसेज से, रिपीटेड नंबर से, तो it means वहाँ कोई मैसेज है यूनिवर्स का, आपको फील होता है। सेम ऐसा ट्विन का नाम बार बार दिख रहा है तो इंट्यूशन साथ में वर्क करती है। हर बार किसी भी रिपीटेड साइन को, चाहे नंबर हो, ड्रीम्स हो, डीएम का नाम हो, उसे यूनियन से मत जोड़िए। और अगर आप हर साइन को यूनियन से जोड़ते हैं तो आप Out Of Balance हो रहे हैं। सेकंड साइन ये है, अपने काउंटर पार्ट को अपनी लाइफ में बनाए रखने के लिए आप अपने सेल्फ लव के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं। It means आप अपने स्पिरिचुअल पाथ से भटक रहे हो। जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस होती हैं वो छूट जाती हैं, क्योंकि आप अपने ट्विन को खुश रखना चाहते हो। जबकि ट्रुथ ये है कि आपकी ट्विन सोल की हायर सेल्फ, जो काउंटर पार्ट है आपका, उसकी हायर सेल्फ हमेशा आपका बेस्ट वर्जन ही देखना चाहती है। वो कभी नहीं चाहेगी आपके काउंटर पार्ट की हायर सेल्फ कि आप अपनी खुशियों को अपनी खुशियों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर बैठे, अपनी इमोशनल हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर बैठे हैं, या खुद को ड्रेन करते रहें सिर्फ एक यूनियन को अचीव करने के लिए। आप जितना सेल्फ लव में होते हो, हर तरह से इंडिपेंडेंट होते हो, तो शायद थ्री डी में जो आपका काउंटर पार्ट है वो इग्नोरेंट रहे, आपको दिखेगा थ्री डी में कि नहीं उसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा, पर और जो काउंटर पार्ट की हायर सेल्फ होती है वो हमेशा खुश ही रहती है आपको देखकर।
अगर आपका रियल TwinFlame है तो वो यही चाहेगा कि सबसे पहले आप अपनी रेस्पेक्ट करें, खुद को प्रायोरिटी दें। एनर्जेटिक बाउंड्रीज रखना बहुत ज़रूरी है इस जर्नी में, ताकि ट्विन सोल की थ्री डी की जो एनर्जी है वो आपको इम्पेक्ट ना करे। फिर इसके बाद थर्ड साइन है कि अगर आपका ट्विन इस कनेक्शन के लिए नो बोलता है तो आप उनके डिसीजन की रेस्पेक्ट कीजिए। कोई आपका ट्विन है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी हर एक्सपेक्टेशन को वो पूरा करे, जैसे आप चाहें वैसा ही हो इस जर्नी में। मतलब कोई TwinFlame रूल बुक नहीं बननी है कि डीएम को यही करना चाहिए या डीएफ को पर्टिकुलर रूल्स फॉलो करने चाहिए। आप सोल हैं, खुद को आत्मा मानिए तो सोल की फ्री विल होती है। ये याद रखिए कि आप दोनों को जर्नी सिर्फ spiritualwork करने के लिए मिलती है, ना कि खुद को एक दूसरे पर थोपने के लिए। आप कितना पैटर्न्स, एडिक्शन से बाहर आते हो, यही ज़रूरी है इस जर्नी में। एक ट्विन अगर नो बोलता है तो डेफिनेटली सिचुएशन पेनफुल होती है एक अवेकन ट्विन के लिए, बट एक अपॉर्चुनिटी भी होती है अवेकन ट्विन के पास। एक गिफ्ट, एक गिफ्ट होता है उसके लिए कि आप रिलैक्स होके खुद की हीलिंग कर सकें। हर एक रिलेशन में स्पेस, फ्रीडम बहुत ज़रूरी है, वरना एक टाइम बाद अवेकन ट्विन खुद ही फ्रस्ट्रेटेड, सफोकेटेड फील करता है। तो अगर ट्विन के नो को, उसके रिजेक्शन को आप एक्सट्रीम सीरियस लेते हैं तो आप Out Of Balance हो चुके हैं और आप एक्सेप्टेंस की एनर्जी में नहीं हैं। फिर फोर्थ साइन है स्टॉकिंग, शेमिंग, ब्लेमिंग, जो कि डेस्परेशन के कारण होता है। ये भी Out Of Balance होने का साइन है। हो सकता है कि आप कुछ वक्त के लिए, कुछ टाइम के लिए स्टॉकिंग करना बंद कर दें, पर कुछ डीएफ्स कुछ टाइम पीरियड के बाद, कुछ सालों के बाद या कुछ महीनों के बाद दोबारा स्टॉकिंग शुरू कर देती हैं, ये चेक करने के लिए कि पहले स्टॉकिंग बंद की उसका क्या रिज़ल्ट है, डीएम में एनर्जेटिक चेंजेस कितने आए हैं। <laughs> लाइक रात चलते अगर कोई लड़कियों को घूरता है तो कितना अनकंफर्ट, अनसेफ फील होता है। जस्ट लाइक डीएम भी एनर्जेटिकली डिस्कम्फर्ट फील करते हैं।
थ्री डी में कुछ नहीं बोलेंगे। मीन्स डेस्परेशन के कारण बार बार मैसेज करना, कुछ ऐसा करना कि उनका ध्यान बार बार आप पर जाए, तो ये आउट ऑफ बैलेंस होने का साइन है। आप मतलब कुछ ना कुछ ऐसा करते हो कि सामने वाला खुद आपसे कांटेक्ट करे या आप पे ध्यान दे। इसमें ये होता है कि सामने वाले को मजबूर कर देना कि वो आपसे बात करे, आपके बारे में सोचे। इस जर्नी में पूरी लाइफ आपका टेस्ट चलता है और चलते ही रहता है, चाहे आप बैलेंस भी हो जाएं, चाहे आपका यूनियन हो भी जाए, फिर भी वो टेस्ट चलते हैं, दोनों ट्विन के चलते हैं। आप कितने ट्रुथफुल हैं ये चेक किया जाता है। सो बढ़ते हैं लास्ट साइन की तरफ कि जब आप पास्ट में स्टक होते हो कि पास्ट में रिलेशन अच्छा था, ट्विन ने बहुत सारे प्रॉमिसेस किए थे, मैरिज का भी प्रॉमिस किया होगा, बट सेपरेट हो गए, यूनिवर्स ने आपको सेपरेट कर दिया और आप अभी तक उन प्रॉमिसेस को याद रख के बैठे हैं कि एक दिन ज़रूर वो अपना प्रॉमिस पूरा करेगा। तो यहाँ आपको समझना चाहिए कि लोग कभी भी अपना माइंड चेंज कर सकते हैं। आज आप एक पर्सन के लिए कुछ थॉट्स रखते हो, महीने बार महीने भर बाद उसी पर्सन के लिए कुछ और सोचोगे, और ये ऐसे ही चलता है पूरी लाइफ। अगर आप पास्ट को होल्ड करके रखते हो तो शायद रनर चेजर डायनेमिक फिर से शुरू हो जाए आपकी जर्नी में। तो अपने पास्ट को रिलीज़ करना भी ज़रूरी है, मूव ऑन ज़रूरी है, तभी हीलिंग प्रोसेस कंटिन्यू रहता है, क्योंकि स्टक एनर्जी में हीलिंग पॉसिबल ही नहीं है। इस जर्नी में रहने का मतलब ये नहीं कि सालों आप एक ही पर्सन के लिए वेट करते करते निकाले। कई ट्विन फ्लेम्स सिंगल ही रह जाते हैं, तो कईयों के कॉन्ट्रैक्ट्स सोलमेट के साथ होते हैं, तो डिवाइन टाइमिंग पे जब सोलमेट को आना होगा तो वो भी आ जाएगा। पर मेक श्योर किसी भी कनेक्शन के लिए, किसी भी कनेक्शन के लिए इनर वर्क एसेंशियल को कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए। अगर किसी भी कनेक्शन की वजह से, चाहे ट्विन हो सोलमेट हो, आप रोमांस के इल्यूजन में फंस रहे हैं तो वहाँ से निकल जाना ही बेहतर है। ऐसी मैरिज या यूनियन भी किस काम का जो आपको रोमांस से बाहर ही ना आने दें। Romance is just cheap and three D energy, it is energy of lust.
Romance based connection only for lust को, जेलसी को, फियर को, ऑब्जेशन को ही प्रमोट करते हैं। और ऐसे कोचेस से बचिए जो ये मिथ्स फैलाते हैं कि ट्विंस तो फाइव डी में रोमांस करते हैं। फाइव डी में कोई रोमांस नहीं होता है। फाइव डी में ओनली ट्रुथ होता है, सुप्रीम की एनर्जी होती है। Five D means only truth. मोक्ष, पीस का मतलब ही यही है कि आप रोमांस से मुक्त हो चुके हैं। फाइव डी में कोई रोमांस जैसी चीज़ होती ही नहीं है। So friends, that's all for today. यही वो साइन है जो इंडिकेट करते हैं कि आप Out Of Balance हैं। So see you in the next, till then good bye and God bless you.